हेलो फ्रेंड्स, डिज्नी पर आई movie parking मैन ईगो को अच्छे से दिखाती है, जहां घर के पुरुषों का अपनी पत्नी बच्चों से मर्द होने का ईगो और बाहर खुद को ऊंचा और प्रेस्टिजियस रखने वाला ईगो है। Movie parking Malayalam writer Saichi की ड्राइविंग लाइसेंस और अय्यप्पन कोशुकी के पीछे मैन ईगो वाली एक सीक्वेंस फील होती है। स्टोरी है ईश्वर यानी Harish Kalyan और अथिका यानी Indhuja Ravichandran एक लव मैरिज कपल हैं और अथिका प्रेग्नेंट है। वो एक घर के फर्स्ट फ्लोर को किराए पर लेते हैं, जहां ग्राउंड फ्लोर पर एक सरकारी अधिकारी इलम परुथी यानी M. S. Bhaskar अपनी पत्नी रासेलवी यानी राम राजेंद्रन और बेटी अबरना यानी कि Prathana Nathan के साथ रहते हैं। इलम परुथी के पास बहुत पुरानी बाइक है और जो ज़्यादा पैसे खर्च करने में विश्वास नहीं रखते। ईश्वर एक IT company में जॉब करते हैं और ज़्यादा पैसे जोड़ने में विश्वास ना करके अपनी ज़रूरतें पूरे करने में विश्वास करता है। अब ईश्वर नई कार खरीदता है और घर में पार्क करता है। इलम परुथी और ईश्वर में कार parking को लेकर छोटी सी बात होती है और parking की बात बढ़ते बढ़ते लड़ाई में बदल जाती है। दोनों की ईगो आपस में टकराती हैं और ईलम परुथी भी नई कार ले लेते हैं। अब ये parking प्रॉब्लम बढ़कर बदले की भावना में तब्दील हो जाती है, एक दूसरे को मारने की हद तक पहुंच जाती है। अब इस लड़ाई में ईश्वर और ईलम परुथी में कौन जीतता है या फिर दोनों में सुलह हो जाती है, ये जानने के लिए आपको मूवी देखनी होगी। डायरेक्टर Ramkumar Balakrishnan ने मिडिल क्लास फैमिली या कहो हर शहर की आम प्रॉब्लम parking को लेकर रोज़ होने वाले झगड़े को बहुत अच्छे से दिखाया है। ये सब हमारे सामने भी आजकल रोज़ ही होता है। Sam C. S. का बैकग्राउंड स्कोर parking के अनुरूप अच्छा है। Jiju Sunny की Cinematography बहुत अच्छी है। सीन काफ़ी अच्छे ढंग से लिए गए हैं और ऐसा नहीं लगता कि कोई भी सीन ज़बरदस्ती डाला गया हो। तो जी एडिटिंग भी फिल्म Philomin Raj की बढ़िया है। जो गाना चलता है वो भी मूवी के अकॉर्डिंग अच्छा लगता है। एक्टिंग की बात करें तो Harish Kalyan ने ईश्वर के गुस्सा, अहंकार, जवानी का जोश और साथ ही अपनी बात कहने के बाद पछतावे वाले सारे एक्सप्रेशन और एक्टिंग अच्छी की है। और उनके अपोजिट M. S. Bhaskar ने भी कमी नहीं रखी। आक्रोश, मतलब एक फ्रस्ट्रेशन वाली और ईर्ष्या, गुस्सा और साथ ही अथिका के लिए सॉफ्ट वाला एंगल भी उन्होंने बहुत अच्छे से दिखाया है। Indhuja Ravichandran भी अपने किरदार को अच्छे से निभाती हैं, हालांकि उनके लिए बहुत ज़्यादा कुछ करने को है नहीं। Rama राजेंद्र भी एक ऐसी स्त्री जिसने छोटी छोटी ज़रूरतों के लिए अपने पति को बार बार कहना पड़ता है का किरदार अच्छे से दिखाती हैं। प्रार्थना ने मजबूर बेटी का रोल बखूबी निभाया। Ilavarasu और बाकी सभी कलाकार अपने किरदार को अच्छे से निभाते हैं। इंसान अपने अहंकार को छोड़ दे तो parking कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। ये बस एडजस्ट ना करने के बजाय लड़ाई का बहाना भर है। Parking की समस्या हर शहर, हर गली, मोहल्ले, घर की है। इसे आप ईगो प्रॉब्लम ना बनाकर एडजस्ट हैबिट बना लें तो ये प्रॉब्लम ना होकर सॉल्यूशन बन जाएगी। लेकिन आप एंजॉय करें parking.